तो गाइज वेलकम हैं आपका हमारे योट्यूब चैनल से डबली व्लॉग्स में जैसा कि आप जानते हैं हम डोडा के ही व्लॉग करते हैं तो इसी सिल्षने में आज हम आए हैं ब्रेसुना जहां हाजी पब्लिक स्कूल है तो वहां से हम आ रहे हैं आप देख सकते हैं यह रोड है जो ब्रेसुना से डोडा की तरफ आता है बहुत ही अच्छा रोड यह देख सकते हैं पहडू के बीज वादी और वादी में बरफ बरफ के लुत्त अंदोज नजारे हम चाहते हैं कि हमारे वीवर्स ऐसी करें बहुत अच्छा रोड है रोड भी काफी अच्छा है ब्लैक टॉप करके है यह पहड़ों के बीच एक वादी है और यह देखिए आप किस प्रकार का व्यू है यहां से हम वापिस चल रहे हैं डोडा की और तो डोडा के लिए हम वापिस आ गए हैं तो आप देख सकते हो रास्ते में भी कितने प्यारिप्यारे व्यू हैं ऐसे हमें तो शहरों में ऐसे व्यूल देखने को नहीं मिलते हैं तो इसी सिलसले में आज हम डोडा से तकरीबन 40-50 km दूर आए तो यह से अब हम वापिस जा रहे हैं डोडा की और बहुत हैं खुबसूरत व्यू जितनी तारीफ की जाए उतनी कम और यह वो गाउं है यहां से बहुत से केस अफसर भी है मैं आपको एक मकान दिखा दूँ यह जो आप मेरे सामने बिल्डिंग्स देख रहे हैं यह यलो कलर की लाइट कलर की बिल्यो कलर की यह बहुत बड़े बिजनसमेन हैं और यह आप यलो कलर की बिल्डिंग देख पा रहे हैं इस बिल्डिंग से हमारे केस अफसर हैं जाकर हुसेन वानी साब इनका नया मकान उपर भी है वो मैंने एक वीडियो में दिखा दूँगा यह पार का व्यूँ यह पीछे स्राइन दार बहुत ही प्यारे प्यारे व्यूँ है हमारे गाउं के तो फाइनली आज हम अपने गाउं आये थे और वर्क प्रेशर की वज़ा से हम जल्दी वापस निकल रहे हैं ज्यादा बैठने की इजाज़त नहीं है तो इसलिए हम वापस आ रहे हैं तो हम दिखाएंगे आपको यह आना कहां से है क्या कहां से करना है तो गाइस वीडियो में एंट तक बने रहें और जो हमारी योटूब फैमली में जिनने हमें हमारी चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है वह सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल का बटन प्रेस करें ताकि हमारी लेटस्ट वीडियो देखने के लिए तो गाइस यहां पे हमने थोड़ा सा रेस्ट लिया सोचा कि आपने वीवर्स को यहां के आगे वाले गाउं बताएं तो यह देखिए आप आगे का व्यूव यह बिल्कुस हमने जो आप गाउं देख रहे हैं यह चहरोड का गाउं है यह यह रोद का गाउं है तो हम अभी पर्शुला की तरह रुख करने हैं अब हमाप पर्शुला भी दिखा देगे अभी हम अलाइपूरा मोड पे है जो मोड कभी नहीं टिकता था यहां पे उसी मोड पे है अब हम जा रहे हैं नीचे के लिए रोड बहुत अच्छा है हमारे वीवर्स से रिक्वेस्ट की जाती है कि यहां का पे विजिट करें हाजी पुब्लिक स्कूल है यहां पे स्राइन अधार है जहांसे आप किष्टवाड का वियोव ले सकते हो सनासर का वियोव ले सकते हो एसी-ऐसे ही अच्छी-च्छी जगाएं हैं तो यह पार जो यह रोड आप देख रहे हो यह रोड छरोड चलीवन शादीवन हर जगा यह रोड जाता है अभी हम अलूइपूरा में तो निकर रहे हैं नीचे के लिए चाप से मिलेंगे परशोला में यह जो घर आप मेरे सामने देख रहे हैं यह परशोला में हम पहुँच गए हैं यह मेरे ख्याल से शायद बालकृषन राठोर जी जो बहुत बड़े बिजनसमेन है दुबई में उनका घर है शायद तो यहां से परशोला गाउन स्टार्ट हो रहा है अब हम परशोला के आगे का पूरा मनजर आपको दिखाएंगे वीडियो में एंड तक बने रहें वीडियो तो गाइस फाइनली हम ब्रेसोना से उतर के नीचे परशोला से नीचे यहां करेली में पहुंच गए हैं जहां पर जिरो पॉइंट है यह रोड जो आप सीधा आगे जा रही है यह आसी सी डूंगरू अगेरा जाती है तो आपने यहां से योट का रास्ता है यह I think 14.2 मेरे हिसाब से तो आप जा सकते हैं और एंजोई कर सकते हैं बरफ को आज बहुत ही प्यारा मौसम है तो इसी के साथ यह आगे महला बटल यह एरिया महला बटल का एरिया पड़ता है यह दिवाल वगेरा यह पारा खनकूट I think खनकूट का एरिया है तो गाइस होप कि आपने एंजोई की हो वीडियो अगर आप ने एंजोई की है वीडियो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर और कमेंट करके जरूर बताना कि अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाई जाए तो इसी के साथ हम अलविदा लेते हैं खुदा हाफिज